हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल प्रोएक्ट फाइनेंशियल सॉल्यूशंस में। दोस्तों, जैसे कि आप सबने शुक्रवार को जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन था, आपने देखा कि NIFTY पौने 600 पॉइंट की गिरावट के साथ बंद हुआ था। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि आज दलाल स्ट्रीट में कैसा कारोबार रहा। तो दोस्तों, आज सुबह जब NIFTY खुलता है वो खुलता है 14,702 पर, ठीक है। उसके बाद जो NIFTY आज लो बनाता है वो बनाता है 14,638 पॉइंट का, और NIFTY जो आज हाई बनाता है वो बनाता है 14,806 का। और उसके बाद जो जहां आज NIFTY बंद होता है वो होता है 14,761 पॉइंट पे। मतलब कि आज की जो हाई बनता है वो बनता है 14,806 और उसके 50 पॉइंट नीचे जाके NIFTY आज समाप्त होता है 232 पॉइंट की तेज़ी के साथ, 1.60% की तेज़ी के साथ आज NIFTY अपना कारोबार समाप्त करता है। दोस्तों, आज NIFTY में 50 में से 49 शेयर्स जो से है वो तेज़ी के साथ बंद होते हैं। सिर्फ एक शेयर था जो NIFTY में आज लाल निशान के साथ बंद हुआ, वो था भारती एयरटेल का। उसके अलावा आप देख सकते हैं सभी शेयर्स लाल नहीं हरे निशान के साथ बंद होते हैं सभी शेयर्स, देख लीजिए। बात करते हैं सेक्टोरल इंडाइसिस की। आज NIFTY ऑटो 2.38% की तेज़ी के साथ बंद होता है। NIFTY IT 1.05% की तेज़ी के साथ, NIFTY पीएसयू जो कि माइनस में आज बंद होता है 0.36% की गिरावट के साथ बंद होता है। NIFTY फाइनेंशियल सर्विस 1.79% की तेज़ी, NIFTY फार्मा 1.38% की तेज़ी, NIFTY एफएमसीजी 1.09% की तेज़ी, NIFTY मेटल 1.94% की तेज़ी, NIFTY रियलिटी 1.33% की तेज़ी, NIFTY मीडिया 4.31। आज का जो गेनर रहता है वो सेक्टर इंडाइसिस में वो रहता है NIFTY मीडिया। उसके बाद NIFTY एनर्जी 1.95%, NIFTY प्राइवेट बैंक्स 1.36%, NIFTY इंफ्रा 1.58%, उसके अलावा NIFTY फाइनेंशियल सर्विसेज 1.59% की तेज़ी के साथ आज बंद होता है। इसलिए मार्केट में इतनी तेज़ी आती है क्योंकि आज सारे सेक्टोरल इंडाइसेस, सारे शेयर्स सभी आज तेज़ी के साथ होते हैं। बट हमने कल की वीडियो में बात की थी कि मार्केट अब ऊपर जाएगी कि नीचे, और मैंने आपको बताया था कि मार्केट अभी भी जहां पे कल क्लोज किया था उससे भी 100 पॉइंट नीचे जा सकती है। तो मैं अपनी बात के साथ अभी भी कायम हूं कि मार्केट अभी भी नीचे जा सकती है। आपके साथ मैं अब शेयर करता हूं कि मार्केट में NIFTY में जो रेजिस्टेंस की जोन है और जो सपोर्ट की जोन है वो क्या है। दोस्तों, जैसे आप टेक्निकल चार्ट्स देख पा रहे हैं, मैंने जो सबसे ऊपर लाल रंग की लाइन ड्रॉ की है उस पर मैंने दिखाया है कि जो NIFTY का रेजिस्टेंस का पॉइंट है वो है 15,050 का।
और उसके नीचे जो लाल लाइन ड्रॉ की है वो सपोर्ट जोन बताई है कि अगर यहाँ से NIFTY नीचे गिरता है तो नीचे जो इमीडिएट इसका लेवल बनेगा वो बनेगा 14,350 का, ठीक है। और आज की जो हम कैंडल्स देखेंगे तो कैंडल्स में एक इशारा आ रहा है बुलिश हरामी कैंडल स्टिक पैटर्न का, जो कि मतलब जो कि बुलिश होता है नेचर में। हमको लगता है कि मतलब ये पैटर्न बनने के बाद कि मार्केट अब ऊपर चढ़ेगी, बट मतलब मार्केट आपको मैंने बता दिया है, ऊपर का सपोर्ट जोन भी बता दिया है, रेजिस्टेंस का जोन भी बता दिया है। तो मतलब अभी मार्केट में इनडिसीजन है कि मार्केट ऊपर जाएगी कि नीचे। अब, अब हम आज के टेक्निकल जो से हैं इंडिकेटर्स उनकी बात करते हैं। M E C D, M A C D में जो हिस्टोग्राम बना है वो छोटा हो गया है, जो कि बुलिश माना जाता है। उसके बाद R S I, R S I fifty पे आके फिर से खड़ा हो गया है, तो 50 का जोन जो सा है वो बुलिश होता है आर एस आई के लिए। इसका मतलब मार्केट एक्सपेक्ट करता है कि अब मार्केट में तेज़ी आएगी, ठीक है। उसके अलावा D M I, directional movement index में जो सा है ब्लू लाइन जो कि ए डी एक्स की लाइन है वो इनडिसीजन दे रही है, ना वो बायर्स की साइड पे जा रही है वो ना ना सेलर की साइड पे। तभी आप देखेंगे कि पिछले दिन में जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसमें मार्केट नीचे गिरी थी और आज मार्केट फिर से ऊपर उठ गई है। तो ये क्लियर इंडिकेशन आ रहा है कि मार्केट में भी इनडिसीजन है, मार्केट कभी भी कहीं भी मूव कर सकती है। बट आपको मैंने टेक्निकल लेवल्स दे दिए हैं, सपोर्ट के भी रेजिस्टेंस के भी। आप अपने दिमाग को, दिमाग के घोड़े दौड़ाइए और अपने देखिए कि आपको अगर मार्केट गिरती है तो कौन से कौन से स्टॉक्स आपको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने हैं, तो आप उस अकॉर्डिंगली आप चलिए। अगर ऊपर जाती है तो आपके पास I am damn sure कि आपके पास स्टॉक्स होंगे, क्योंकि आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मतलब आप इन्वेस्टर हैं या फिर ट्रेडर हैं, जो भी है, तो आप अपना एक टारगेट बनाइए, गोल बनाइए कि आपको मार्केट नीचे आएगी तो क्या करना है, मार्केट ऊपर जाएगी तो क्या करना है। दोस्तों मार्केट में इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है कि इन्वेस्टर को इतना फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म के लिए, मीडियम टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं। पर जो फ़र्क पड़ता है वो ट्रेडर्स को पड़ता है, जो कि कॉल्स और पुट में या फिर फ्यूचर्स में काम करते हैं। मार्केट में पैसा वही छापेगा, वही पैसा बनाएगा जो अपने अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह लेकर चलेगा, जो अपने तीर तुक्के लगाएगा वो गेम से ही जाएगा। तो मतलब मार्केट में काम करना है तो दोस्तों दिमाग तो लगाना पड़ेगा। ये ऐसी कोई, ये तो है नहीं कि खीर है कि आपके मुंह में कोई डाल देगा आप खा लेंगे और आप पेट भर देगा आपका। आपको पेट भरना है तो अपना दिमाग लगाना पड़ेगा, अपने हाथ हिलाने पड़ेंगे, सब कुछ हिलाना पड़ेगा, दिमाग के घोड़े चलाने पड़ेंगे।
अगर SHARE MARKET में पैसा कमाना इतना आसान होता तो सभी ये काम ना करते, सभी पैसा कमाते ना ऐसे SHARE MARKET में घर बैठ के, क्यों काम पे जाते सभी? पैसा कमाना है तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों जाते जाते आप हम आपसे NIFTY बैंक जो कि आप सबका चहीता है उसके बारे में बात करते हैं। तो NIFTY बैंक जो आज जहाँ पे बंद होता है वो 492 पॉइंट की तेज़ी के साथ, मतलब कि 1.4, 1.41% की तेज़ी के साथ बंद होता है। जो इसका आज लो लगता है वो 34,983 का और जो हाई लगता है वो 35,581 का लगता है। तो NIFTY में भी आज, NIFTY बैंक में भी आज अच्छी खासी तेज़ी आपको दिखी मार्केट में। और NIFTY बैंक में जो आपका सपोर्ट जोन है वो मैं आपको पिछली कई वीडियो से बता रहा हूँ कि 32,500 का सपोर्ट जोन है। और जो आपकी रेजिस्टेंस है, जो आ, जो कि आपका टारगेट है ऊपर का, वो है पहला टारगेट 38,000 का और सेकंड टार-, टारगेट है 40,000 का। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि मैं यानी कि आपका छोटा भाई भी टेक्निकल एनालिस्ट है और वो भी मतलब मैं भी <laughs> सब्सक्रिप्शन, अ, अपने क्लाइंट्स को देता है। सब्सक्रिप्शन चार्जेस मेरे बहुत लो हैं। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको डेली कॉल्स आएँ कि कौन सा शेयर लिया जाए, कौन सा बेचा जाए, अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई आपका मतलब कोई गाइड करे, तो आप कृपया करके मुझे संपर्क कीजिए। संपर्क करने का जौन सा मेरा एड्रेस है, जो मेरा फ़ोन नंबर है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। नीचे कमेंट बॉक्स में मैं आपको अपना फ़ोन नंबर दे दूँगा। तो दोस्तों अगर मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट्स के बिना मैं इम्प्रूव नहीं कर सकता। Thank you दोस्तों, thank you.